अपना इंशुरेंस वाला हेलो फ्रेंड्स आज में आपको LIC के एक नए प्लाइन सरल पेंशन योजना के बारे में बताऊंगे जिसका टेबल नमबर 862 है जिसे 1st July 2021 को लाँच किया गया है IRDA ने जनवरी में एक सर्कुलर लाया था जिसमें सभी इंशुरेंस कंपनी से कहा गया था कि वो एक ऐसी पेंशन योजना लाए जिसकी टर्म और कंपनी में सेम हो और जो हर आम नागरी को आसानी से समझा सके ऐसी पेंशन योजना जिसे हर व्यक्ति खुद समझ कर अपनी पेंशन का इंतिजाम करने के लिए उसमें इंवेस्ट कर सके तो IRDA के सरकुलर के अनुसार LIC ने 1 जुलाई 2021 से सरल पेंशन योजना टेबल नंबर 862 के नाम से नया पेंशन प्लैन लाँच किया है LIC का ये प्लैन नॉन लिंक्ट गारिंटिड इमिडियेटली एन्यूटी प्लैन है यहां मैं आपको बता दूँ कि एन्यूटी का मतलब पैंशन ही होता है इस प्लैन में मिलने वाली पैंशन आप प्लैन लेते वक्त फिक्स कर लेते हैं क्योंकि पैंशन मार्केट बेस्ट नहीं होती है ना ही ये pension साल के अंत में declare होने वाले bonus पर depend करती है, ये immediate annuity plan है, annuity दो तरफ ही होती है, एक immediate annuity और एक deferred annuity, immediate annuity में policy लेने के बाद तुरंथ ही आपको pension मिलने लगती है, वलकि deferred annuity में आपको कुछ सालों के बाद pension मिलती है, आप कितने साल बाद pension लेना चाहते हैं, ये आप खुद decide कर सकते हैं, जैसे 5 साल, 10 साल, 15 साल या 20 साल, इन दोनों तरफ की pension में आप एक साथ पैसा जमा करना पड़ता है, जिसमें एक fixed ब्याज आपको lifetime मिलता रहता है, LIC में deferred annuity में जीवन शान्ती प्लान और immediate annuity में जीवन अक्षे प्लान पहले से ही चल रहे हैं, पर दोनों ही प्लान में कई सारे option मौझूद हैं, जैसे जीवन अक्षे में A, B, C, D, E, F जैसे कई options हैं, इससे policy लेने वाले को समझने में कठिनाई होती हैं, इनी सब को ध्यान रखते हुए, IRDA ने जन्वरी में एक सरल और common pension plan सभी कमपनियों को launch करने के लिए कहा, जिस पर LIC ने कारी किया और 1 जुलाई, 1 जुलाई 2021 को इस plan को launch किया गया, चलिए अब जान लेते हैं कौन-कौन ये plan ले सकता है, कोई भी male, female या transgender इस plan को ले सकते हैं, housewife, business man, working person, कोई भी इस plan को ले सकते हैं, 9 minimum entry age, इस plan को लेने की minimum entry age 40 साल है, मतलब अगर किसी को ये plan लेना है, तो वो 40 साल की उम्र को पार कर चुका हो, तभी ये plan ले सकता है, maximum entry age इसमें 80 years है, ये 80 साल के व्यक्ति को दिया जा सकता है, और 80 साल के उपर इसे नहीं ले सकते हैं, इसमें term lifetime है, ये whole life pension plan है, इसलिए इसका term policy लेने वालों के जीवन पर भी तक ही रहता है, minimum pension इसमें fix होती है, इसे आप 4 option में ले सकते हैं, monthly, quarterly, half yearly और annually, monthly, आप minimum इसमें 1000 की pension ले सकते हैं, monthly mode में pension लेने के लिए minimum pension 1000 ही चूज करनी परती है, इससे ज़्यादा आप चूज कर सकते हैं, पर इससे कम आप चूज नहीं कर सकते हैं, मतलब 1000 का 1500, 1500 या 2000 तो हो सकता है, पर 1000 का 800 या 900 नहीं हो सकता है, आपको आपकी age और sum assured के according कम से कम fix amount जमा करना ही होगा, जिससे आपकी monthly pension 1000 या इससे उपर की बने, इसी तरीके से quarterly में आपको 3000, half yearly में 6000 और annually में 12,000 की pension minimum चूज करनी ही पड़ेगी, ये plan आपको दो option में मिलता है, option 1 में जो ये pension plan लेता है, उसे पूरे जीवन भर pension मिलता है, बाद ने purchase price nominee को return कर दिया जाता है, इसका मतलब अगर आप खुद के लिए ये plan लेते हैं, तो आपको जीवन भर pension मिलेगी, और आपके जाने के बाद आपके nominee को वो पैसा वापस कर दिया जाएगा, तो आपने plan लेते वक्त LIC में जमा किया होगा, इसी तरीके से option 2 में दोनों पत्ती पत्नी include होते हैं, मतलब जीवन भर आपको pension मिलेगी, उसके बाद आपके husband या wife को जीवन भर pension मिलेगी, और बाद में nominee को purchase price, purchase price वो है जो आपने LIC लेते समय जमा किया होगा, उतना पैसा वापस दिया जाएगा, यहां इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता है कि किसकी death पहले हुई है, तो पत्नी को, और अगर पत्नी की death पहले हुई है, तो पत्नी को transfer हो जाता है, इस plan में जीवन अक्षे की तरह बच्चों को pension नहीं मिलती है, और नहीं उन्हें कोई joint member बना सकते हैं, हाँ उन्हें आप नॉमिनी बना सकते हैं, एक और खास बात इस plan में लेते समय आपको इसमें GST भी जमा करनी पड़ती है, जो आपको वापस नहीं होती है, अब बढ़ते हैं, सरेंडर की तरह, इस plan को आप 6 महिने के बाद कभी भी सरेंडर करा सकते हैं, सरेंडर सिर्फ फैमिली क्रिटिकल इल्नस पर ही होती है, फैमिली में पॉलिसी लेने वाला उसकी पतनी बच्चे ही इंकल्यूड होते हैं, इसमें 20 गंबीर बीमारियां दी गई हैं, जिस पर ही आपको सरेंडर की फैसिलिटी मिलती है, सरेंडर में आपको 95% of purchase price return कर दिया जाता है, मतलब अगर प्रीमियम 10 लाग का है, तो सरेंडर वैल्यू 9,50,000 रुपे ही होगे, प्लैन को लेते समय आपको मेडिकल की जुरत नहीं होती है, चलिए बात करते हैं, लोन फैसिलिटी की, इस प्लैन में 6 मेरे बाद आप लोन ले सकते हैं, पर लोन लेते समय इस बात का ध्यान रखना है कि लोन एमाउंट इतना ही हो, जितना interest आपकी annual pension की 50% से जादा ना आए, इस साल के लिए लोन का interest rate 8.44% है, जो हर साल कम्या जादा हो सकता है, मतलब अगर आपकी pension 12,000 पे 12,000 है तो आपको इतना ही लोन ले पाएंगे, जितना कि आपका जो interest है वो 6,000 सालाना हो, या फिर उससे कम हो, चलिए बात कर लेते हैं कि आप ये policy कैसे ले सकते हैं, इस policy को आप online और offline दोनों तरीके से ले सकते हैं, अब free look period, अगर अपने policy ले ले लिए और policy आपको पसंद नहीं आई है, तो online में आपके पास 30 डेस का time होता है, ताकि आप उसे return कर सके और offline में आपके पास 15 डेस का time होता है, कि अगर आपको policy पसंद ना आए तो आप उसे return कर सकते हैं, और आपका पूरा पैसा वापस होगा, लेकिन आपक मिस्टर रमेश है, जिनकी एज 60 एर्स है और उनकी पतनी मालती की एज 55 एर्स है, और अगर मिस्टर रमेश ऑप्शन 1 के अकॉर्डिंग सरल पैंशन योजना में 10 लाग रुपे लगाते हैं, तो उन्हें 10 लाग रुपीज प्लस GST 18,000 रुपीज जमा करना होगा, यानि उ अगर पैंशन चाहते हैं, तो उनको पैंशन बलेगी 51,650 रुपीज पर एर, अब दूसरी प्लान में हमने सेम कंडिशन ली है, जिसमें हमने ऑप्शन 2 लिया है, मिस्टर रमेश की एज 60 उनके वाइज 55 और उन्होंने जो डिपोजिट किया है, वो है 10,18,000 रुपीज प् 51,150 रुपीज, आउप्शन 2 में वाइफ को भी साथ में एड किया गया है, यानि ये जॉइंट लाइफ पैंशन प्लान है, इसमें पहले हस्बेंड को, अगर हस्बेंड ने ये पॉलिसी कराई है, तो पहले हस्बेंड को पैंशन मिलेगी, उसके बाद उनकी वाइफ को वो आई, कमेंट, शेयर करना न भूले, इससे हमें मॉटिवेशन मिलता है, और ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप हमें यूट्यूब, टेलिग्राम, फेस्बूक, और इंस्टाग्राम, और ट्वीटर पर फॉलो कर सकते हैं, और हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं, थैंक य